Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, एक और न्यू रीडिंग के साथ मैं आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? I hope कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो रीडिंग करने वाली हूँ आप सभी लोगों के लिए टॉपिक है, अम, जैसे कि आप सभी को पता है Full Moon आ रहा है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल। तो Full Moon हमारे लिए क्या चेंजेस लेकर आ रहा है और Full Moon के आने से हमारी लाइफ में क्या चेंजेस आ सकते हैं, ठीक है, और क्या पॉजिटिव एनर्जी आप तक पहुँच रही है। अगर आप एक स्पिरिचुअल कनेक्शन में हैं, स्पिरिचुअल पाथ फॉलो कर रहे हैं, तो क्या असर पड़ने वाला है आपके स्पिरिचुअल लाइफ पर। और देख लेते हैं क्या पता चलता है Full Moon आपके लिए क्या नए सरप्राइज और न्यू इवेंट्स लेकर आ रहा है। तो ये सारी बातें जानेंगे आज की रीडिंग में। तो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह ही बता दूं, ये general reading है तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, so please keep an open mind. और रीडिंग टाइमलेस है, जब भी आप यहाँ तक पहुँचे आप आराम से देख सकते हैं। एक कार्ड आ गया हमारे पास। ओ वाह, we have four of wands but in reverse. Okay ठीक है, ये कार्ड रिवर्स में आया तो हम इसे रिवर्स में ही लेंगे। Aries, Leo, Sagittarius zodiac sign है यहाँ पर। Okay, judgement, okay judgement, Scorpio, Taurus, Leo, Aquarius and Sagittarius. Knight of Swords, Gemini, Libra and Aquarius. Queen of Wands, Aries, Leo, Sagittarius. Okay, Two of Wands, Two of Swords, 22 master number है यहाँ पर। King of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces, Page of Cups, the World and Eight of Cups, Seven of Swords. फिर यहाँ से भी टू नंबर का कार्ड मुझे दिखा। ओके, ये कुछ कार्ड्स आए हैं आपके लिए। यहाँ पे मुझे Scorpio, Taurus, Leo, Aquarius and Sagittarius, ये साइन तो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। इसके बाद यहाँ पर एरीज भी दिख रहा है और कैंसर, पाइसेस भी है, ठीक है, ये साइन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। यहाँ पर लिब्रा भी दिख रहा है, जेमिनाई भी दिख रहा है। ओके, तो एलिमेंट्स तो सारे ही हैं, तो जोडियक साइन भी सारे ही हैं। ओके, अर्थ एलिमेंट में से मुझे सिर्फ टॉरस ही दिख रहा है यहाँ पर, ठीक है, कैप्रिकॉन और विर्गो नहीं दिख रहा है, बट हो सकता है यहाँ पे, क्योंकि मैं सबके लिए रीडिंग कर रही हूँ, तो आप देखिए कौन सी बातें आपके साथ मैच हो रह, हो पाएंगी। गाइज मैं सबसे पहले आपकी करंट एनर्जी बताना चाहूँगी, ताकि आप फिर Full Moon आपके लिए क्या लेकर आ रहे हैं, क्या इवेंट्स और सरप्राइजेस, ब्लेसिंग्स, तो फिर ये बाद में डिस्कस करेंगे। पहले आपकी करंट एनर्जी पर बात करते हैं। इस टाइम जितने भी यहाँ पर स्पिरिचुअल कनेक्शन में हैं वो थोड़ा डीमोटिवेट हो रहे हैं, ठीक है। उनको लग रहा है कि इस कनेक्शन में अब कुछ इनफ केमिस्ट्री, अट्रैक्शन, ठीक है, पैशन आप लोगों को दिख नहीं रहा है एक दूसरे के लिए राइट now. मैं सबसे पहले स्पिरिचुअल कनेक्शन जो जिनका है उनके लिए बता रही हूँ, इसीलिए ये कार्ड सबसे पहले रिवर्स में आया। आपको लगता है कि आपका कनेक्शन खतरे में है या फिर यहाँ पर कोई केमिस्ट्री और रोमांटिक फीलिंग्स है ही नहीं, आपके पर्सन भाग रहे हैं आपसे, आपको ऐसा फील हो रहा है और आप इस टाइम थोड़े कंफ्यूज हो गए हैं कि क्या करें, क्या एक्शन लें। बहुत सारे ऑप्शंस देखो खुले हुए हैं अभी, आप वहाँ अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपका मन नहीं है वहाँ पर अप्लाई करने का। और जो जिस चीज़ में आपका इंटरेस्ट है, जो आप जिसको आप अपना पर्पस माने बैठे हैं, वहाँ के दरवाज़े अभी खुले नहीं हैं आपके लिए। उसके लिए आप मेहनत ही कर रहे हैं, अभी भी आप वेट कर रहे हैं और काम कर रहे हैं, बट आप कंफ्यूज हो रहे हैं कि वेट करना चाहिए या फिर जो रास्ते खुल गए हैं उस पर चलना चाहिए, ठीक है। एक इस तरह का भी एक कन्फ्यूजन मैं देख पा रही हूँ और आप बहुत ज़्यादा इस टाइम अपसेट हैं, ठीक है, फेडअप हो चुके हैं अपने लाइफ की हार्डशिप्स के साथ डील करते करते। और लेकिन फिर भी मैं बोलूँगी आपके अंदर काफ़ी हिम्मत है, अभी भी आप बिल्कुल हार नहीं मान रहे हैं, because आप गॉड में बिलीव करते हैं, आप डिवाइन में ट्रस्ट करते हैं और आप उनके फैसले को सबसे पहले रखते हैं। तो जो हो रहा है अच्छा बुरा जैसा भी हो रहा है, आप उसको डिवाइन का डिसीजन समझकर आगे ही बढ़ रहे हैं। आप बहुत ऑप्टिमिस्टिक पर्सन हैं, आपने ज़िंदगी के बहुत बहुत बड़े बड़े चैलेंजेस फेस करे हैं और जिस पोजीशन पर आज भगवान ने आपको बिठाया है वहाँ हर कोई नहीं पहुँच पाता। पहली बात तो आप ये जान लें। आपके साथ मुझे डिवाइन का सपोर्ट, उनकी ब्लेसिंग्स कदम कदम पर दिख रही है, ठीक है। इस बुरे वक्त में वो आपसे दूर नहीं है, आपके साथ ही मुझे दिख रहे हैं और आपके लिए भी डिवाइन खुद चाहते हैं कि चेंजेस जल्दी आ जाएं, ठीक है, जल्दी आप जो चाहते हैं वो अचीव कर लें, लेकिन जो लेसन्स आपके पेंडिंग है वो तो आपको सीखने ही पड़ेंगे ना। तो आप ना बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होना, यहाँ वहाँ कोई शॉर्टकट अपनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो आपका मेन एम है उसी पर काम कीजिए, ठीक है। ये जो कनेक्शन आपको जो आज लग रहा है कि ये हाथ से निकल रहा है या फिर यहाँ पे इनफ केमिस्ट्री नहीं है, पैशन नहीं है, तो ये तो पता है क्या हो रहा है, ये सिर्फ एक सेपरेशन फेज़ में हो और आइसोलेशन फेज़ में आपको जाना पड़ सकता है, ताकि आप अपने गोल को जल्द से जल्द अचीव कर सकें। ये सिर्फ इसलिए हो रहा है। तो अगर आपकी लव लाइफ में कुछ खास इम्प्रूवमेंट नहीं हो रहे हैं तो आप जब भगवान पे इतना बिलीव करते हैं तो आप इस चीज़ को भी भगवान का ही फैसला समझकर आगे बढ़ जाइए, ठीक है। वो आपके लिए बेहतर करेंगे, बेहतर से भी बेहतरीन करेंगे, ये बात आप जानकर आगे बढ़िए। अपना सारा कंसर्न उनके कदमों में रख दें और आप टेंशन फ्री होकर ही काम करें, क्योंकि टेंशन के साथ काम करोगे तो आपके काम नहीं बनेंगे, ठीक है। टेंशन फ्री होकर आपको काम करना है। बहुत अच्छी पर्सनैलिटी है, बहुत ज़्यादा सब्र कर सकते हो, पेशेंस रख सकते हो, बहुत स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी हो आप, ठीक है। और आपके पर्सन आप, आप जितने स्ट्रॉन्ग दिख नहीं रहे हैं, ठीक है। वो बहुत इमोशनल हैं, बहुत जल्दी से ही डिसीजन ले लेते हैं, फिर बाद में पछताते हैं, ठीक है। इस तरह का दिख रहा है उनका बिहेवियर। आप जितने स्ट्रांग नहीं हैं, जितने ज़्यादा स्ट्रांग आप हैं, अभी आपके पर्सन को वहाँ तक पहुँचने में थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है। लेकिन ये आपसे प्यार करते हैं। मुझे तो इमोशनल कनेक्शन अभी भी दिख रहा है, एक इमोशनल टच दिख रहा है आपके पर्सन की तरफ से। तो अभी कनेक्शन पूरी तरीके से ख़त्म नहीं हुआ है और ये ख़त्म होगा भी नहीं। अगर आपका देखो ये कनेक्शन है ना, चलो ठीक है, इस टाइम थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन है, नहीं आपका कांटेक्ट हो पा रहा है, आपके अलग अलग हार्डशिप्स हैं आप दोनों के पास ही, कोई बात नहीं, बट कनेक्शन तो आपका ट्विन फ्लेम का ही दिख रहा है ना यहाँ पर। तो भाई आपकी जो जर्नी है वो ऑलरेडी बहुत डिफ़िकल्ट है, ठीक है, और आपको कोई शॉर्टकट लेने की ज़रूरत नहीं है। अपने भगवान का नाम लेकर जो एम आपका है उसी पर ही डटे रहो और अपना काम करते रहो, ठीक है। बहुत स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी हो और जल्दी आप एक डिसीजन लेते हुए मुझे दिख भी रहे हो, और आपका जो डिसीजन होगा वो आपके गोल जो आपका है ना वो वहीं होगा, उसी के फेवर में होगा। तो अभी कन्फ्यूजन भी डिवाइन दूर करवाएंगे, हर एक चीज़ आपके लिए सॉल्व करवाएंगे, आप ये मान के चलें, सारे सोल्यूशन आपके पास आएंगे। अच्छा, यहाँ पर ना अगर आप चाहें, आपको बहुत दिक्कत आ रही है, काम आपके बन नहीं रहे हैं, तो आप टेक्निक फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। अम, वो ट्रिपल थ्री वाली टेक्निक फॉलो कर सकते हैं, या फिर ट्रिपल वन वाली आप टेक्निक, या फिर ट्रिपल फाइव टेक्निक, ठीक है। आप जब गूगल पर सर्च करेंगे, यूट्यूब पे सर्च करेंगे तो आपको इन टेक्निक्स ये क्या होती हैं ये आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। और गाइज मेरा तो मानना ना ये है, जो नंबर आपको ज़्यादा दिखे आप उसी वाली टेक्निक को फॉलो कर लो, क्योंकि वहाँ से भगवान का ना कुछ ना कुछ इंडिकेशन है कि आपको ये चीज़ करनी है। सपोज that अगर आपको ट्रिपल फाइव नंबर बहुत ज़्यादा दिखता है तो आप ट्रिपल फाइव टेक्निक ही यूज़ करो, ठीक है। या तो आप बोल के उसको करो या आप लिख कर करो, लेकिन वहाँ पर आप अपना ड्रीम प्रेजेंट टेंस में लिखो कि आपके ड्रीम पूरे हो चुके हैं या पूरे हो रहे हैं, और फिर आपको यूनिवर्स को thank you बोलना है, ठीक है। इस तरीके से आप अपना करो। अगर आपको लग रहा है ना जो भी नंबर बहुत ज़्यादा दिख रहा है तो उसी, उसी, उसी नंबर से रिलेटेड कोई टेक्निक गूगल पे भी सर्च कर सकते हो और उसे फॉलो कर सकते हो, ये आप कर सकते हो। अपने हार्डवर्क के साथ साथ थोड़ी टेक्निक्स भी फॉलो करो और पूरे मन के साथ उस चीज़ को बोलो या फिर उसको लिखो, ठीक है। तो वहाँ से भी आपके लिए ये एक सप्लीमेंट का ही काम करेगी और आपका जो टारगेट है वो जल्दी आप अचीव कर सकते हो। तो ये चीज़ें भी आपके लिए हैं। अब देख लेते हैं कि Full Moon आपके लिए क्या चेंजेस लेकर आने वाला है।
करंट सिचुएशन तो आपकी यही दिख रही है मुझे अभी। या सेलिब्रेशन आ रहा है गाइज आपके पास, तो इसका मतलब कुछ पॉजिटिव आउटकम आ रहा है, दैट इज वाई आप सेलिब्रेट करेंगे। हम्म, celebration, oh wow, victory and success. लो जी, आपका ना हार्डवर्क, अ, बिल्कुल पूरा होगा, आपका हार्डवर्क बिल्कुल पे होगा। डिवाइन आपको कुछ सक्सेस, विक्ट्री, सेलिब्रेशन ही भेज रहे हैं आपकी लाइफ में, तो वाओ, यानी कि Full Moon आपके लिए बहुत ज़्यादा फ्रूटफुल साबित होगा। मतलब यस, आपके पास विक्ट्री आ रही है। ओ माय गॉड, ये <laughs> विजडम भी आ रहा है आपके पास। मुझे तो लगता है कि आपका, आप में से कुछ लोगों का गोल बिल्कुल पूरा होने वाला है आने वाले टाइम में, जल्दी ही गाइज। जैसे ही Full Moon आता है उसके दो तीन दिन बाद ही हो सकता है विक्ट्री, सक्सेस और आप सेलिब्रेट करें। देखो यहाँ से भी ना नंबर इलेवन दिखा मुझे। ओके, और देखते हैं हम कार्ड और निकालेंगे। Full moon, oh my god, new beginning, prosperity, prosperity लेकर आ रहा है आपके लिए Full Moon. Celebration, victory, success, wisdom, wow. तो देखा, जितना सफ़र आपने किया है तो यूनिवर्स आपको रिवॉर्ड भी उसी तरीके से दे रहे हैं, ठीक है। आपने जो भी अगर इसी टाइम पे अगर कोई रिजल्ट आना है तो वो पॉजिटिव आ सकता है, कोई अच्छी डील बन सकती है, या फिर आपकी जो भी, अ, बर्डन जो आप, अ, फेस कर रहे थे अभी तक, जो आप देख रहे थे वो ख़त्म हो जाएगा, या फिर आपकी हार्डशिप्स ख़त्म हो रही है, लेकिन आपके पास विजडम आ रहा है, यूनिवर्स का सपोर्ट आपको पूरा पूरा मिलेगा आने वाले टाइम में। और Full Moon जैसे ही आ जाता है आपके अच्छे दिन भी शुरू हो रहे हैं, ठीक है। प्रॉस्पेरिटी आ रही है, सेलिब्रेशन जिसके लिए आप काफ़ी रो रहे थे। देखो पेशेंस एंड प्लानिंग, थोड़ा पेशेंस अभी भी रखिए क्योंकि हो सकता है कि आपको जो आपका रिजल्ट है वो एटी परसेंट मिल जाए, ट्वेंटी परसेंट फिर भी डिवाइन रोक लें, तो आपको उसमें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपका है पेशेंस, डिवाइन की है प्लानिंग, ठीक है। और आपका पेशेंस भी, आप हार्ड वर्क कर रहे हो उसमें भी, तो फिर डेफिनेटली आपको इसमें एक अच्छा रिजल्ट ही मिलने वाला है। लेकिन यस, जो भी वेटिंग गेम है वो भी ख़त्म होगा और बहुत वेट किया है आपने, ये चीज़ दिख रही है, लेकिन अब से अब सक्सेस ही आ रही है। अब, अब मटेरियल एंड स्पिरिचुअल प्रॉस्पेरिटी, तो प्रॉस्पेरिटी के तो दो दो कार्ड यहाँ पर आ गए हैं, साथ ही साथ विक्ट्री का कार्ड आ गया है, ठीक है, सेलिब्रेशन का कार्ड आ गया है। आप में काफ़ी स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ है, आप काफ़ी अच्छा कर रहे हो, तो मुझे आउटकम तो बहुत अच्छा दिख रहा है, लेकिन फिर भी मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको ना, अ, ट्वेंटी परसेंट अभी थोड़ा सा और वेट करना पड़ सकता है। हंड्रेड परसेंट आउटकम नहीं मिल रहा, लेकिन गाइज अगर आपने एटी परसेंट भी अचीव कर लिया, इट मीन्स ये आपकी बहुत बड़ी विक्ट्री है, ठीक है। एटलीस्ट आप एक स्टेप और आगे बढ़ रहे हो अपने टारगेट की तरफ और आपको अचीव हो जाएगा, जल्दी अचीव हो जाएगा, बिकॉज अब यूनिवर्स का भी सपोर्ट है आपके पास, वो तो हमेशा से ही रहा है। बिकॉज जो टफ जर्नी, जो ये जो इतनी टफ जर्नी जो आप, फेस कर रहे हो अपनी लाइफ में, ये हर कोई नहीं कर सकता। और आपको दी भी इसलिए गई है because आप उसको डिज़र्व भी करते हैं और आप इसको पूरा भी कर सकते हैं। तो देखो, मेरे को यहाँ पर भी बहुत बड़ा सन दिख रहा है, यहाँ पर भी सन दिख रहा है, ठीक है? तो यस सन सन ही आ रहा है आपकी लाइफ में, खुशियाँ आ रही है आपकी लाइफ में, आपकी लाइफ में काफ़ी पॉजिटिव चेंजेस आ रहे हैं। और रही बात आपकी लव लाइफ की तो ये भी ठीक हो ही जाएगी, ऐसा नहीं है कि यहाँ पर भी ऐसा ही हमेशा माहौल रहेगा, यहाँ पर भी चेंजेस आएंगे, ठीक है। Express your love, calling in your soulmate. देखिए गाइज, आप अपना लव कैसे एक्सप्रेस कर सकते हैं। आप true true love and honeymoon, आप अपना लव कैसे एक्सप्रेस कर सकते हैं? आप अपने सोलमेट को भी याद करते रहें, उनको बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आपकी बातचीत बंद है और आपको लगता है कि यही आपका ट्रू लव है और आपकी अभी जो लव लाइफ है वहाँ पे टावर मूवमेंट है या या फिर अभी सेपरेशन फेज़ में हो, तो आप हमेशा उन्हें याद करो, उनको उनको बुलाते रहो, ठीक है। कैसे भी, जो भी आप बोलो, जो भी आप कहो, बट आप उनसे एक कनेक्शन यूनिवर्स के थ्रू बना के रखिए। इसी तरीके से आप अपना लव एक्सप्रेस कर पाएंगे, क्योंकि अभी कोई और तरीका आपके पास है नहीं अपना लव एक्सप्रेस करने के लिए। आपका ये ट्रू लव है, ठीक है, आप इस पर ट्रस्ट कर सकते हैं। अगर आपकी इंट्यूशन आपको इसी तरीके से गाइड करती है तो यस, ये आपके ट्रू लव है। और इसी के साथ आपका फ्यूचर भी मुझे बहुत अच्छा दिख रहा है, ठीक है, आप बहुत खुश रहेंगे और वर्ल्ड घूमेंगे इस पर्सन के साथ। तो यस, इसको आप अपनी यादों में भी याद करें और बुलाते रहें एफर्मेशंस के थ्रू और मैनिफेस्ट करते रहें इस प्यार को, ठीक है। बाकी यूनिवर्स आपके साथ हैं और, और देखो ये विक्ट्री और सक्सेस तो आ ही रहा है आपके पास। ये कार्ड में सबसे अच्छा लगा अभी तक। जो वेट है वो अभी आप ये समझ लीजिए कम होता ही जा रहा है और जल्दी आप अपने गोल को अचीव करने वाले हैं, बहुत जल्दी करने वाले हैं, ठीक है। एक दो स्टेप आगे ही बढ़ रहे हो। फुल Full Moon के आने से आपको देख लेना, आपको कुछ ना कुछ पॉजिटिव रिजल्ट आपके सामने दिखेगा। और जब अगर ये बात सच हो जाए तो आपको मेरे चैनल पर आकर कमेंट में मुझे बताना भी है, okay. So guys, this is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अभी के लिए बस इतना ही गाइज, बाय, टेक केयर।